Hello everyone, Central University of Haryana में पीजी कोर्सेज के लिए रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट कर दिया गया है। सेशन 2024-25 में जो भी बच्चे पीजी कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं इस यूनिवर्सिटी में, वो अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम इस यूनिवर्सिटी के कंप्लीट एडमिशन प्रोसेस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इस यूनिवर्सिटी में इस सेशन के लिए कुल इकतालीस कोर्सेज ऑफर की जा रही है, तो कौन-कौन से कोर्सेज है उसके बारे में आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा उस कोर्सेज का क्या Eligibility Criteria है और उसके लिए सीयूईटी में किस पेपर के लिए मतलब कौन सा पेपर कोड चाहिए, इसके बारे में भी आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि आज हम कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे रजिस्ट्रेशन डेट क्या होने वाला है, रजिस्ट्रेशन फ़ी क्या होने वाला है और जो फर्स्ट कट ऑफ आएगा वो कब तक फर्स्ट कट ऑफ आएगा, कोर्स लिस्ट क्या होने वाला है, किस कोर्स में कितना सीट होने वाला है और उस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए सीयूईटी में आपका कौन सा पेपर कोड चाहिए और उस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए आपके पास क्या Eligibility Criteria चाहिए, ये सारी चीज़ के बारे में आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे हमारा नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। इस चैनल पर मैंने काफ़ी सारे सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन का नोटिफिकेशन अपलोड किया हुआ है, तो आप वो वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो वीडियो आप जाकर देख सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये central university of haryana का ऑफिशियल वेबसाइट है और इसके जब एडमिशन सेक्शन में आइएगा तो आप यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन एडमिशन के रिगार्डिंग काफ़ी सारा नोटिफिकेशन दिया गया है। हम एक एक करके सभी नोटिफिकेशन को अच्छी तरीके से समझ लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का जो नोटिफिकेशन है इसके बारे में समझते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का जो इंपॉर्टेंट डेट दिया गया है इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो जो भी आपका start of online registration for admission in Central University of Haryana, ये आपका 22 अप्रैल से शुरू हो गया है और जो लास्ट डेट है ये आपका 21 मई तक दिया गया, यानी कि काफ़ी लंबा डेट इसके लिए दिया गया है रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के लिए। इसके अलावा जो रजिस्ट्रेशन फ़ी है ये 300 दिया गया है। इसमें आपका S C, S T, P W D और वुमेन कैंडिडेट को यानी कि हटा दिया गया, यानी कि इनका कोई भी रजिस्ट्रेशन फ़ी नहीं लगेगा। जो भी मतलब, अ, जनरल कैटेगरी से हैं, ओबीसी से हैं या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं और वो बॉयज कैंडिडेट हैं तो उनको 300 रुपीज़ लगेगा। बाकी दूसरे कैटेगरी के स्टूडेंट्स का कोई भी फ़ी नहीं लगेगा। ये था रजिस्ट्रेशन के लिए इंपॉर्टेंट डेट्स। अब हम दूसरे नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। यहाँ पे दिया गया है कि किस कोर्सेज में कितना आपका सीट ऑफर किया गया है। इसके साथ ही साथ यहाँ पे आपको बताया गया है कि किस कोर्स में आपका कौन सा पेपर कोड चाहिए। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि किस कोर्स का क्या Eligibility Criteria है और उसके लिए सीयूईटी में कौन सा पेपर कोड चाहिए, इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो आप देखिए फर्स्ट कॉलम में डिग्री का नाम दिया गया है, सेकंड में आपका प्रोग्राम है, थर्ड में आपका सीयूईटी का पेपर कोड है और फोर्थ में आपका Eligibility Criteria है। तो मैं सभी कोर्सेज का अभी Eligibility Criteria नहीं डिस्कस कर सकता हूं इस वीडियो में, ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो आपको जिस कोर्स में भी एडमिशन लेना है उसका आप स्क्रीनशॉट लेके उसका Eligibility Criteria आप अच्छी तरीके से पढ़ सकते हैं।
सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं फर्स्ट कोर्सेज का। ये है आपका diploma, PG diploma in rehabilitation psychology. इसके लिए आपको CUET में चाहिए H U Q P two zero का कोड का पेपर। इसी प्रकार से आपका डिप्लोमा है advance diploma in child guidance and counselling, इसके लिए आपको H U Q P two zero का पेपर चाहिए, यानी कि इस एक CUET Paper Code से आप इस दो में से कोई भी एक डिप्लोमा कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा अब हम दूसरे कोर्सेज का डिस्कस कर लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे एम ए इकोनॉमिक्स के लिए आपको C O Q P one zero का कोड चाहिए CUET में। History and archaeology M A courses के लिए आपको H U Q P zero nine का कोड चाहिए, इस कोड का पेपर चाहिए CUET में। वैसे ही एम ए पॉलिटिकल साइंस के लिए आपको H U Q P one eight वाला पेपर चाहिए CUET में। साइकोलॉजी के लिए H U Q P two zero code का पेपर चाहिए और सोशियोलॉजी के लिए आपको H U Q P double two वाले कोड का पेपर चाहिए। वैसे ही लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस के लिए आपको C O Q P double one वाला पेपर चाहिए। ज्योग्राफी के लिए आपको H U Q P zero eight का पेपर चाहिए और जियो इन्फॉर्मेटिक्स के लिए आपको C O Q P zero two का पेपर चाहिए। जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशंस के लिए आपको C O Q P one seven का पेपर चाहिए। इंग्लिश के लिए आपको L A Q P zero one का पेपर चाहिए। इसी प्रकार से आपका हिंदी के लिए L A Q P zero two का पेपर चाहिए। हिंदी ट्रांसलेशंस के लिए आपको L A Q P zero two का पेपर चाहिए। टूरिज्म एंड होटल मैनेजमेंट और टूरिज्म एंड होटल मैनेजमेंट, ये आपका दो अलग अलग कोर्सेस है, इसमें आपको सेम पेपर चाहिए C O Q P one two का चाहिए। इसी प्रकार से आपका एम बी ए कोर्स के लिए भी यही पेपर चाहिए C O Q P one two. इसके अलावा आपको एम एस सी योगा के लिए C O Q P two one चाहिए, एम ए संस्कृत के लिए L A Q P zero three का पेपर चाहिए। इसी प्रकार से आप एम सी ए कोर्स के लिए S C Q P zero nine चाहिए, M S C data science के लिए S C Q P zero nine चाहिए, एम एस सी डेटा साइंस के लिए आपको S C Q P zero nine चाहिए, एम एस सी स्टैटिक्स के लिए S C Q P two seven चाहिए, एम एस सी मैथमेटिक्स के लिए S C Q P one nine का पेपर चाहिए। वैसे ही एम एस सी फिजिक्स के लिए आपको S C Q P two four चाहिए, एम एस सी केमिस्ट्री के लिए S C Q P zero eight चाहिए और इन्वायरमेंटल साइंस के लिए S C Q P double one का पेपर चाहिए। इसके अलावा आप देख सकते हैं बायोटेक्नोलॉजी के लिए S C Q P one seven चाहिए, माइक्रोबायोलॉजी के लिए S C Q P one seven चाहिए, बायोकेमिस्ट्री के लिए S C Q P one seven चाहिए, एम कॉम के लिए C O Q P zero eight का पेपर चाहिए। वैसे ही आपका L L B professional course ये तीन साल का है और आपका एल एल एम ये भी लॉ कोर्स है। इस दोनों का अलग अलग पेपर कोड है, देख लीजिए। एल एल बी के लिए आपको C O Q P double one चाहिए, वैसे ही आपका एल एल एम के लिए C O Q P one four चाहिए। एम एड के लिए आपका C O Q P one five चाहिए और बी एड के लिए आपको C O Q P zero three चाहिए। इसी प्रकार से आपका एम फार्म के लिए आपको फार्मास्यूटिकल साइंस के लिए S C Q P two three चाहिए, वैसे ही फार्मासाइकोलॉजी के लिए आपको S C Q P टू थ्री का कोड चाहिए। वैसे ही आपका in physical education and sports में आपका एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको C O Q P one eight का पेपर चाहिए सी बी टी में। वैसे ही अगर आप एम टेक के energy system and management course में एडमिशन लेना चाहते हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अंडर ये आता है, तो इसके लिए आपको M T Q P one zero का पेपर चाहिए। वैसे ही आपका एम टेक स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग यानी कि सिविल इंजीनियरिंग के अंडर ये आता है, इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं तो M T Q P zero two का पेपर चाहिए। वैसे ही अगर आप M tech computer science and engineering के under computer science and engineering में एम टेक करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको M T Q P zero four का पेपर चाहिए central university of haryana में एडमिशन के लिए। तो ये था कुल आपका 41 कोर्सेज और इसका सी बी टी में पेपर कोड। यहाँ पे Eligibility Criteria भी दिया गया है, तो आप इस चीज़ को खुद से पढ़ लीजिए। अगर आपको किसी भी कोर्स का Eligibility Criteria के बारे में दिक्कत है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में उस चीज़ को जरूर पूछें। अब हम डिस्कस कर लेते हैं आपका सीट मैट्रिक्स के बारे में। आप देख सकते हैं यहाँ पे सीट मैट्रिक्स दिया गया है, यहाँ पे आपका रिजर्वेशन वाइज भी सीट बताया गया है। मैं यहाँ पे कुल अभी टोटल कोर्सेज के बारे में डिस्कस कर लेते हैं और आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जिस भी कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हैं। जैसे आपका इकोनॉमिक्स के लिए 40 सीट है, टीचर एजुकेशन में आपका बीएड का 100 सीट है, एमएड का 50 सीट है, एमए हिस्ट्री के लिए 35 है, एमए पॉलिटिकल साइंस के लिए 45 है, एमए साइकोलॉजी के लिए 40 है, PG diploma in rehabilitation psychology के लिए 25 है, advance diploma in child guidance and counselling के लिए 25 है, एमए सोशियोलॉजी के लिए आपका 35 है, केमिस्ट्री के लिए 50 है, एमसीए का 50 सीट है, M A, M, MSc data science के लिए 30 सीट है और यहाँ पे लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंसेज के लिए 30 सीट है, इन्वायरमेंटल स्टडीज के लिए आपका 40 सीट है, एमएससी ज्योग्राफी के लिए 50 सीट है, एमएससी जियो इन्फॉर्मेटिक्स के लिए 20 सीट है, एमए यानी कि जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशंस का 30 सीट है, एमए इंग्लिश का 40 सीट है, एमए हिंदी के लिए 35 सीट है, एमए हिंदी ट्रांसलेशन के लिए 25 सीट है। वैसे ही कॉमर्स के लिए एमकॉम का 50 सीट है, एलएलबी के लिए 60 सीट है, एलएलएम के लिए 30 सीट है, एमबीए का 50 सीट है, एमएससी मैथमेटिक्स का 50 सीट है, एमएससी फिजिक्स का 50 सीट है, एमएससी स्टैटिस्टिक्स का 40 सीट है, एमएससी माइक्रोबायोलॉजी का 35 सीट है, एमएससी बायोकेमिस्ट्री के लिए 35 सीट है, एमएससी न्यूट्रिशन बायोलॉजी के लिए आपका 30 सीट है, एमएससी बायोटेक्नोलॉजी के लिए 35 सीट है, यानी कि टूरिज्म एंड होटल मैनेजमेंट का आपका 30 सीट है और ये दो अलग अलग कोर्स है, एम टी टी एम का 30 सीट इसमें भी दिया गया है। योगा के लिए आपका एमएससी योगा में 20 सीट है, एमए संस्कृत के लिए 30 सीट है, यानी कि आपका फार्मा यहाँ पे देख सकते हैं दो कोर्सेज है एम फार्म का, यानी कि एक में 6 सीट है और एक में 12 सीट है। इसके अलावा फिजिकल एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स का 40 सीट है, एम टेक एनर्जी सिस्टम का 18 सीट है, एम टेक स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग के लिए आपको 18 सीट है, M tech computer science and engineering के लिए 18 सीट है। कुल चौदह सौ बिरासी सीट पे इस बार इसमें एडमिशन होने वाला है। इसके अलावा यहाँ पे रिजर्व कैटेगरी के लिए भी काफ़ी बढ़िया से यहाँ पे कॉलम वाइज बताया गया है कि किस कोर्स में रिजर्वेशन का कितना सीट दिया गया है, आप इस चीज़ को खुद भी समझ सकते हैं। तो ये था सेंट्रल यूनिवर्सिटी में Central university of Haryana में एडमिशन के रिगार्डिंग जो भी नोटिफिकेशन आया था उसको मैंने आज के वीडियो में डिस्कस किया हुआ है। इसके अलावा इसका ऑफिशियल वेबसाइट भी दिया गया है, यहाँ पे आप इस वेबसाइट पे आके इसमें रजिस्ट्रेशन प्रोसेस अपना कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पे प्रोग्राम शेड्यूल आप देख सकते हैं, यहाँ पे सभी कोर्सेज का प्रोग्राम शेड्यूल दिया गया है 22 अप्रैल से, लास्ट डेट आपका 21 मई है। अभी सभी फॉर्म यहाँ पे लाइव है, तो आप अपना यहाँ पे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है और इसके बाद से आपको लॉगिन करना है यूजर नेम और अपने पासवर्ड को डाल के, बाकी आपको फॉर्म में बेसिक डिटेल डाल के फॉर्म आपको कंप्लीट कर लेना है। तो ये था central university of haryana में एडमिशन के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन। इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट होता है इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन के रिगार्डिंग तो आप अपना डाउट हमारे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप दूसरे यूनिवर्सिटी का नोटिफिकेशन जानना चाहते हैं किसी खास यूनिवर्सिटी के बारे में, तो यूनिवर्सिटी का नाम हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर डालें, मैं आपको उस यूनिवर्सिटी के रिगार्डिंग एक वीडियो अपलोड कर दूंगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.